नमस्कार, मैं शिवम आप सभी का स्वागत करता हूं Semra Darpan News में। आइए नजर डालते हैं फटाफट खबरों पे। उत्तर प्रदेश के राजनीतिक कहे जाने वाले रायबरेली जिले की फटाफट खबरों पे नजर डालते हैं। अमेठी से एक बड़ी खबर आ रही है कि अमेठी डॉक्टर ख्याति गर्ग पुलिस अधीक्षक के द्वारा अमेठी में फ्लैग मार्च किए गए और लोगों को कोरोना से बचने के भी उपाय बताए गए और सोशल डिस्टेंस का भी लोगों को ख्याल रखने के भी जागरूक किया गया। डॉक्टर ख्याति गर्ग पुलिस अधीक्षक अमेठी द्वारा एक मुहिम चलाई जा रही है, एक मिसाल कायम की जा रही है पुलिस प्रशासन द्वारा और कोरोना से बचने के लोगों को उपाय बताया जा, बताई जा रहे हैं। और वहीं पर रायबरेली के ज़िले से एक और बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि रायबरेली जिले ज़िले में कोरोना की संख्या बढ़ती जा रही है। कोरोना मरीजों का संख्या अब 45 हो गई और कोरोना का कहर रुकने का नाम नहीं ले रहा है। Madhuban Raebareli Aastha child care nursing home के डॉक्टर चंदेल को कोरोना पॉजिटिव पाया गया, जिससे रायबरेली ज़िले में प्रशासनिक और स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप सा मच गया है और उनको लखनऊ रेफर कर दिया गया है। और दिन पर दिन कोरोना के एक नए मरीज़ सामने आते जा रहे हैं, जिसकी वजह से रायबरेली प्रशासन बिल्कुल सख्त है और लोगों को हिदायत दे रही, कड़े निर्देश दिए हैं कि अपने घर में रहें, सुरक्षित रहें। और वहीं रायबरेली उत्तर प्रदेश के राजनीतिक रायबरेली राय विकास खंड ग्राम पंचायत सिमरा से एक बड़ी खबर आ रही है कि कल रात एक महिला छत से गिरकर गंभीर रूप से घायल हो गई है और उसको सुबह जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। एम्बुलेंस के माध्यम से एम्बुलेंस बुलाया गया है, उसको एम्बुलेंस से भेजा गया। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्राइवेट नर्सिंग होम सब बंद है पूरी तरह से, तो सर जिला अस्पताल में उसको भर्ती कराया गया है। गंभीर रूप से घायल है और परिवार में एक दहशत, एक शोक सा बना हुआ है, शोक माहौल व्याप्त है कि कैसे वो छत से गिरी और काफ़ी चोट उसको आई है। ये आप तस्वीरों में देख रहे हैं कि कितनी भयंकर रूप से घायल है, उसको जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया है। और बने रहिए इसी तरह ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे Semra Darpan News के साथ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और शेयर ज़रूर करें।